जस्पंजाबी देख दे हुए सारे दर्शकानु मेरे वलो प्यार भरी सच्छी का तोड़ा स्वागत प्रोग्राम अज दा मुद्दा देविच मैं तोड़ी होस्ट आश्मिता सार्यानु इस लाइव प्रोग्राम देविच स्वागत कर देयां अज कुछ बहुत लाइन खुलियां हां तोडे comments ले questions ले इंटनाशनल हेड्लाइन तो पहले मैं उनाइट देविच इतिहासिक headline बारे जानकारी सारे आंदे नाल शेयर करना चांदिया आज दी डेट देविच ए ब्रेकिंग नूस अनाउंस हुई है एक बहुत ही वड़ा milestone United States the minorities lay as well as women lay that Aj Palliwari United States Supreme Court the which confirm huehan in African American woman as Supreme Court justice judge Ketanji Brown Jackson जनादी Supreme Court nomination दी लगातार coverage स्वाइट नाल शेयर कारे सी किस तरह उना दे confirmation process the hearings जारिया सी Democrats to Republicans किस तरह नो questions पुछ रही सी उना दे record नू investigate कारे सी ते अज उस चीज दा अंत इस ही चीज इस ही इस है announcement नाल होय है that Judge Jackson has been officially confirmed एक bipartisan vote दे विच तिन Republicans ने इस वोट दे विच पार्टी लाइन दे खिलाफ जाके Judge Jackson नू जो के President Joe Biden एक Democrat दे नमनी हन उना नू confirm किता once again Judge Jackson इस मुल्क दे पूरी हिस्ट्री दे विच Supreme Court दे पूरी हिस्ट्री दे विच पहले African American woman justice होन गे of course Judge Jackson दी टर्म हले शुरू नी officially हुन दी बिकाज जिस justice नू रिप्लेस करे Justice Stephen Breyers ओ हले officially step down नहीं किते उन्हाने आप दी retirement इस साले announce किती हुई है June या July दे विच जदो Supreme Court summer recess ले ब्रेक लवोगी उन्हाने किया कि मैं इस recess तो बाद नहीं return करांगा ते hopefully उमीद रखना कि ओस टाइम तक मेरी replacement नू confirm किता जाओगा so Judge Jackson ओस टाइम तक तुसी कह लो justice in waiting हान so देख दे हैं किस तरह Judge Jackson दी ये tenure ते ये Supreme Court nomination play out हुंदी है once again Democratic Party ले Democrat held majority Senate ले and of course President Biden ले एक इतिहासिक जित हैगी and United States दे विजवास्त हुई African American community ले and female population भी ले एक बहुत वड़ी जित आज प्रापत किती गई इस Supreme Court nomination दे नाल बट अज जिस headline ते असी program तो आड़ पेश करें है जदे उते ज्यादा चर्चा ते अज deep dive discussion होईगी ओ एक international headline हैगी साड़े सारे आण ले असी उन्हों शायद international तो आड़े नहीं वेख दे साड़े ए बहुत एक करीब headline हैगी किस तरह यह politics play out हो रहे हन ते केस तरह इस मुल्क दी history काफी problematic रही है एदी पूरी तुसी कहलो existence दे विच ते आज एक वारी फिर ओही political crisis सामने आ रही है एक international headline बन के अफ कोर्स आइं तो किस तान दे विच जो कुछ हो रहे है प्राइम मिनिस्टर इम्रान खान दे future नू लेके प्राइम मिनिस्टर इम्रान खान नू सारी ही news outlets रिपोर्ट करी हन most likely इस साटरडे प्राइम मिनिस्टर दी कुर्सी तो एक नू कॉन्फिदेंस वोट दे नाल कड़े आ जाओगा प्राइम मिनिस्टर इम्रान खान आप दी इस पुजिशन ले आप दी पुलिटिकल पावर ले कुछ हफ्तेयां तो लड़ रहे हन उन्हादी ओपोजिशन मेंबर्स ते पुलिटिकल इंडिविजूल्स ने एक नो कॉन्फिदेंस वोट पहले वी इना दे खलाफ जारी करन दी कोशिश किती बट प्राइम मिनिस्टर इम्रान खान ने आप दे सपोर्टर्स दे नाल पार्लेमेंट नू ही डिजॉल्व करता ताके ओ नो कॉन्फिदेंस वोट ना हुए ते एस वीकेंड सुप्रीम कोट ने डिकलियर किता के उना दे रूलिंग होएगी उस मुताबिक की प्राइम मिनिस्टर इम्रान खान दी जो ए तुसी कहलो स्ट्राटेजी सीगी डिजॉल्व करन दी उना नो जो इना दे खलाफ खड़े होए सन ओ काम्याब रहेगी या नहीं ते अज पाकिस्तान दी सुप्रीम कोट ने रूलिंग दिती है कि जो प्राइम मिन जदो तो ए पार्टिशन तो बाद एक जाद मुल्क बनेया है उस टाइम तो लाके अज तक कधी भी कोई भी प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान दे विच आप दी पूरी पंच साल दी टर्म नहीं कम्प्लीट कर सक्या यूजली प्लिटिकल क्राइस या कोई होर तुसी कहलो वर्स सिचुएशन दे नाल पामे उससेशन हुए या कूद रही प्राइम मिनिस्टर नू उना दी सीट तो कड़ेया जान दा है कधी भी पाकिस्तान दे विच प्राइम मिनिस्टर नू एक पूरी टर्म नहीं सर्व करन दिती अज लगदा है के एक वारी फिर पुलिटिकल तर्मोयल ते क्राइस पाकिस्तान दे विच डेलप हो रिये कुछ दिना दे विच ही ओना दे प्राइम मिनिस्टर नू एस सीट तो कड़ेया जाओगा अवफकर्स इस मूव दे नाल इस स्टोरी दे विच काफी वड़े सवाल उठ दे है पाकिस्तान दे आप नवी डेलप्मेट दे नाल ओना दे जो रलेशन दे नाल है के ओ किस तरह एं पाक्ट होन के बट मुस्त इस स्टोरी दे विच युनाइट से बहुत वर्डा रूल हों दै किया कि इम्रान खान आप इस लाइन नो बार बार दोहरा रहे हैं आप दे सपोर्टर्स ले नाल जो जिस तरहां तुसी वेख सकते हो लोकी ती गिंती दे विच उनादी सपोर्ट दे विच रालीज राख रहे हैं। बार बार एं लाइन कही जा रहे हैं कि United States दा एक एक प्लॉट हैगा, एक साजश है, इमरान खान नू कड़न दी, कि युनाइट स्टेट्स एक तुसी कहलो, बहाइंड द सीन्स, मनुवर कार रहा है कि पाकिस्तान नू कंट्रोल किता जाए, नू दे प्लिटिकल सिस्टम नू कंट्रोल किता जाए, बट इस लाइन नू डिस्प्रूव कार दी है, military, and of course, पाकिस्तान दे विच एक हल भी एक तुसी कहलो, fact है कि अगर पाकिस्तान नी मिलिटेरी प्राइम मिनिस्टर दे नाल नहीं जुड़ी हुई, नहीं उना नू support कर दी, कोई भी प्राइम मिनिस्टर नहीं सर्वाइव कर स स्टेट्स दे नाल अलाइन रखना चांदी है, ते इमरान खान एक दूजी ही, तुसी कहलो, पात अपना रहे है, and ए पात शैद उना नू उना दी, प्राइम मिनिस्टर शिप गवादे, तो इस मुद्योते अज असी discussion करांगे, once again live, तो अड़नाल हाजर हुए हैं, तुसी भी सड़नाल कॉल करके, आप दे विचार इस मुद्योते सांजे कर सकते, उपामियो, United States दा एंगल होए, या India दा एंगल होए, पाकिस्तान दी political history, ते आन वाले future नू लाके अज असी discussion कर हो रहे हैं, साड़नाल एक जियो political analyst भी जुड़नगे, तुसी भी इस तरह जुड़े रहे हो, एक छोड़े जी break, तो बाद conversation जारी रहेगी, ब्रेक तो बाद सारे नू स्वागत कर दे हैं, तुसी वेख रहे हो, प्रोग्राम अज दा मुद्धा लाइव तरनाल अज हाजर होए हैं, ते international news नू लाके प्रोग्राम पेश कर रहे हैं, discussion रख रहे हैं, पाकिस्तान दे विच एक वरी फिर political turmoil, एक crisis brew हो रही है, पाकिस्त दे विच उना नू प्राइम मिनिस्टर शिप तो कर देया जाओगा, एस चीज नू लाके खास करके, जो इमरान खान दे कुछ बेयान रहे हैं, के युनाइट स्टेट्स इस पूरे साजिश पिछे, युनाइट स्टेट्स दा हाथ है, एक बहुत बढ़ा प्लॉट है या इवन रश्या होवे, इन चीजानू लाके दिसक्शन करन ली सदना जुडेहन, जियो पुलिटिकल अनलिस्ट और कमेंटेटर, इस वह फांदर, और सीओ, सर्दार गुर्चरन सिंग जी, सब तो पहले गुर्चरन सिंग जी, तोड़ा प्रोग्रम देविश स्वागत, स सुरियकाल, सुरियकाल जी, आइस्पदा जी, की हाल तोड़ा? So good, I'm well, Gurshaen Singh जी, it's good to have you, welcome back to the program. गर्चान सिंग जी तुअधा रीसेंट रहा सी इंडिया देविश तुसी काफी चेले उते सीगे इंफाक तुसी पाकिस्तान भी जाना सी इस ट्रिप देविश तुसी लगा था जांदे रहन देव formerly you were with the World Bank जो तुन्नू दुनिया दे कोने कोने देविश लाके गया जो position ने तुन्नू किने कल्चर से लोका थे प्लिटिकल र्यालिटी इस देनाल experience दता ते आज तुसी एस experience नू सादेनाल शेयर करने लेग वारी फिर जुड़े हो appreciate your time Gurjan Singh जी एस वेले पाकिस्तान दी जुस्तिती बनी हुई है उनू लाएके overall सानू की perspective रखना चाहीद है देखो जी पहले दे I just want to tell you Pakistan नाल मेरा बड़ा लगा हुए I've been to Pakistan so many times or especially जद करतारपूर कोरिडूर असी किता सी that was totally designed and developed by me the feasibility report पूरी बनाई सी उस रिपोर्ट नू लाएके world bank report बनाई सी और उसी रिपोर्ट नू लाएके इंडिया और पाकिस्तान देविचकार जड़ा कोरिडूर बनेया है असी thankful ना प्रामिस्टर इम्रान साब दे बाजवा साब दे जना ने सिखा दिया है सुनी सी और एथोनी प्रामिस्टर मोदी जी दे रिया सी तनवादी हैं जिना ने एक अतला को कॉरिडूर खोलिया से ना राइट ना सिचुएशन इस वेरी सैट इन पाकिस्तान इसना है कि असेंब्ली जड़ी है इम्रान खान जी ने डिजॉल करते थी और क्यों डिजॉल किती क्योंकि ही दिस अव फुल मज़ॉर्टी ते मनु अज जी वह ने सुन नू मिल जा सी कि काफी लोग जड़े ओनागे क्योंकि बाई पाइपटी बनी सी ते कुछ लोग जड़े ने उननू छट की चले गए ते हुन किया है कि उन्हों को for no confidence motion he has dissolved the parliament yes so once he dissolve the parliament it is very uh you know then opposition party was very against and they were so unhappy and then they went to the supreme court and aaj ji one of the gala thodi de pala de gala the supreme court has passed the law that you can't dissolve the parliament like this ji so now supreme court nae order kite ne ki tu si no confidence motion karo i think which is going to be happen in saturday or sunday and they will go from there ji um is no confidence vote to baad um you know ki hunda we'll get to that eventually as well ki yasi forecast kar sakde but os toh pehle i want to talk a little bit about joe circumstances karke ithe tak naubat paunchi hai um you know pakistan de wich kuch reality is han right that political uh joe political power laike and they have to have the military's support and uh paway 2018 de wich imran khan no military de support ah uh support deteriorate결 he is uh to the point ke नहीं, I think, I agree with you, military दे एक वन अस्पेक्ट है गया है, जड़ा दूजा अस्पेक्ट जड़ा सी देख दे पहे हैं, I would say from the World Bank perspective as well as international perspective, ओते जड़े आम पुब्लिक दा विचार है गया है, ओ है है कि the governance was very loose. And the operation thing was not done. जिनने भी एनने commitment कीतियां सी रोट बनाने निया करने ने, things have not done. According to Imran Khan, that this is coming up, slowly, slowly coming up. But as I feel that, I did talk to a couple of Pakistani friends and everything, they said he couldn't do it. And then, एभी होया कि कुछ जड़े लोग सी ओग गलत लोग उने पालिमेटी ले सी, जड़े की पुब्लिक दूचे नहीं लगए सी. So, he came as a dedicated Islamic religion दे उते करन वासे आई सी, as a prime minister, and people have given him full support. But he has failed to do few things, which is creating this problem at this moment. Gurcharan Singh जी, that seems like a pretty normal political situation, कि कोई एलेक्ट ओफिशल पौलिटिशन पावर चान्दा है, उनानू जड़ो नहीं हो, जो अपने वादेयां होते, नहीं प्रूव कर दे, के उनानू पबले किया, institutions, entities, नहीं चांस दिन दी. But the situation here is a little unique. Live program पेश कर रहे हैं, callers भी सदनाल जुड़े होई होना, तो भी इस मुद्यो तिविचार सुन लें दे हैं. कॉन बोल रहे हो, कि तो बोल रहे हो? मैं पाल सिंह बोल रहा है, तो क्राना है, तो कैलिपोर्निया तो. सद्सिकाल, पाल सिंह, खुराना जी, दसोग, की कहना चाहोगे? Am I on here? Yes, you are, हां जी. पहले पर श्मिता जी ते गुर्चन सिंह जी नूँ वा सद्सिकाल, सदार्या नो बंच अगें सद्सिकाल, जी को चीज है के जड़ा घुर्चन सिंह किया, कि इस अड्मिनिस्टेशन वास लूज, जिस्ते प्रॉमिस करके तुसी ओधे पावर के आहता हो, तुसी ओधे पावर नो लोका नो सैटिस्वाइद भी का सके, जी. तुसी ओड़ू सैटिस्वाइद नहीं कर सके, तेला मरत तुसी अपड़ी पार्टी दा, अपने लोकाओं के तौड़े पावर जड़ी जमीन होती है, वो किसे कही है? जी. मैं भी बड़ी उनी सी कि ही, ही वाज ए क्रिकेटर, वो वन ता की कजने, वोल्ड काप आगा, वोल्ड काप, ती फिफ्टी जड़े, पाकिस्टान वाज से चितिया, ते जहांदे करिकेटर, जड़ा हैगा, एक नवी दिशाद आएगा, जी. उस पाकिस्तान नूँ जड़ा की जिनना साब जा ट्रीम हैगा ती. जी. इन फेक्ट मैं तो आड़ेना शेयर करना चाहूंगा ना सरोतिया नाल, आई वेटे अर्टिकल ऑन जिनना साब इन टाइम्स, ते जड़ी मैगजीन निकल दे इस तो, जो जो नह ने सारा कुछ क्या, इननने पाकर ओड़ानों तुसी चैस सर्प्राइज होगी या पता भी होगा, जिनना साब लो उड़ दूनी सियां दी. जी. ते जड़ी अपड़ी होगे जड़ी होगे जड़ी होगे को सुलीन लेक्ट ओना ने बनाई थी, जी. पाकस्तान दे विच दो हैगेने बाइफरक जे, एक शिया और सुनी, जेड़े आसो कत हैगेना में रखा हैं सुनी ने, और दूजे शिया ने जेड़े पहता, सदार जी सियाति कर देंगे, और जेड़े एदा दे होगेने फालोवर, ओनानों हेट कर देंगे पर महममद जिन्ना साथी फोटो हैजे फादर हो ने जेड़े ने हर्दिगर नाई होगे, पाकस्तान ओनाने को जेड़े क्या सिगा, ओनाने आख क्या सिगा, बात्मागादी में जीने एक वारी क्या सिग, मैं जीने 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 जाएजे नहीं सिंदगी सिर्फ दो बंदें ने सेड़े महनों नहीं समझ सके, जास्तो बात या ओदो जो ओडियो ड्रीम पाकस्टान दे जिना साथ लोका न मैं आपे बच्चा जाओ दू ओडू ओड्रीम ताइस बिन शेटर्ड अक्ट उसी तत्या एक देखो किनी देर बाद जो पुटो ने जिना कॉंसिटिशन बनाया जिना कॉंसिटिशन बनाया बड यह दी शुर्वात तो लाएके अज दी देख तक मुल्टिपल क्राइसीज एंड किस तरह ए मुल्क इंडियोर कर रहे अगे वद रहे है गुच्छन सिंग जी यह थे एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट कॉलर ने कुराना साब ने हुने रेज किता जिन्नू मैं जैद अगर इसी कंपेर करना हुए तोड़ा एक्सपीरियंस लंबे समय तो हैगा तोसी जान दे रहन दे हो पाकिसान दे विच वी इन तोड़े काफी कनेक्शन वी हनू थे अगर इसी कंपेर करना हुए ओस कैंपेंड प्लाटफॉर्म दे नाल जो 2018 दे विच इमरान खान ने लो इसलामिक इडेंटिटी नू लाकि किस डिरेक्शन दे विच इमरान खान मुल्क नू लाकि गया है जो मेरा मेरा परसनल विचार होएगा मैं इंडिकेट कर सब्सक्राइब की जद इमरान खान आयन यह के मैं आजे वेरी डेडिकेट इसलामिक आज वेल आज वेलास तो आजे बड़ आगिल इसलामिक वेलान खान घाल मयां खाने इसलामिक आजे जायन खाने जदा परन लेदा इसला उन्रेड़ की घंहां था होएगा में ङुछ अफवग पर धिया हराओं जी मेरान से और हैपां टूर की इसंटार प्रूमिक गया जिया फिभ मेंठेटि इंड वेडरी की करने बीषा नियु обяз दोपान पिपूण में आपना कि अगानुई नहीं थे प्रेट थेbी कि अपानुई रौद से अगारी आपन. इसके कम अपना, नहीं दिन सत्केतर अपने नहीं कर दो अधिए. जर्वनान को रूमी ख्राव हैं फिर कंट्री दी जर्ण इंफलेशन बड़ा है क्या एंद गोगा बाएब्ड फ्रविश्विस नियोनिया जाब नियोनिया धन पीप जोगर आगेंस ए मैस दोड़ करना को ब्रॉन पर पलेबनेंटेयर मेंटेरि नियो कोद गए नियोक बहु जो ये बयान सुनननों मिल रहे कि United States दा इस पूरी situation दे विच कुछ हाथ सीगा एदेवारे भी I'd love to hear your opinions एक छोटी जी ब्रेक लिए I really I really would like to indicate this होया किया है कि तुसी देखो जद उक्रेन दे रश्यानल वार शुरू होया जी I'm so sorry मैं तुनों इते रोक रही है ब्रेक दा समा आ गया ब्रेक तो बाद असी एत्थों ही conversation नो जाए रखांगे please hold that thought किते ना जाओ viewers तुसी भी इस तरहां जुड़े रो callers नो बेंती कर दे हैं please hold रखे और disconnect ना करें ब्रेक तुबाद तुड़ी call चुकांगे ब्रेक तुबाद मुड़ हाजर हुए हैं तुसी वेख रहे हो लाइव प्रोग्राम अज दा मुदा अज असी पाकिस्तान दी इस नवी development नो लाके डिसकेशन का रहे हैं तुसी वेख इस डिसकेशन दे विच जुरूर शामिल हो सकते हैं सदना जुड़े हैं वाशिंग्टन डी-सी एरिया तो गुर्चरन सिंग जी आम एक परी फिर गुर्चरन सिंग जी तो ने प्रोग्राम दे विच स्वागत कर दे हैं geopolitical commentator तुसी अपने प्रीवेस रोल दे विच अथे वर्ल बैंक दुनिया दे कोने कोने दे विच ट्रावल किता लोका दे नाल connections बनाएं इंक्लूदिं पाकिस्तान एं ओदा भी सिखां दे इतिहासिक तॉर ते पाकिस्तान दे नाल किने connections हैं लगाव हैगा करतार पूर corridor खुलन तो बाद लगातार community दा उथे travel भी रहनदा हैं और नो different in that in that sense गुच्छन सिंह जी ब्रेक तो पहले असी गाल कार रसी उन बयाना दी जो recently Imran Khan ते उनादे allies तो सुनननू मिले हैं के ए जो political conditions जनादे विच इमरान खान नू कड़ेया जा रहे है इस वोट अवनो confidence रही that ए पुलिटिकल काट है और पिच्छे United States दा कितना किते हाथ हैगा कोई साजिश है इस चीज नू लाके तुसी comment करन लगे सी प्लीज कंटिनू दा तॉट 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 नू नू करन लगे सी ए दूसरा दिन सी शुरू हया सी भी है और स्विल एंडान खान उते पुंचे में रशीया जी इस पुलिटिनू लगे साथ है टुटिनू रहे जो था प्रितिनू अवारव बान इस नूसरा दिनू पूप बाएब तो अट अवर नू कि उक्रेइन नू अटेक हो रहे है ते मैं अपना फैदा चुक्न हुआ हूँ. मैं नी सम्मीजाएगा लोई है. ते फिर क्यो है कि जदो उदर वापस आये ते शाह कुरेशी न जड़ा होना दे फारन मिनिस्टर है, उन्हें भी क्या कि देखो जी असी, we are not, we are not with either with Russia or we wanted to have peace. उन्हें क्या है, उन्हें भी रिपोर्ट पड़ो, शाप कुरेशी जड़ा होना दा फॉर्न मिनिस्टर है का है, पहुर्स क्या है कि असी नई चांदे कि डाउना लड़ह हुए और असी एन चांदे है कि उन्हें, ब्सट किन शबिः ना लड़ा होए़ और अच चांदे है कि ये पहूँड कि एल्था सौट किन अर्ड्रैशThe जाथिए हड़ोली है और आट चान जी violations को बिःत वी तिर विवन देविच, 34 था प्राइन बॉप्तान हो सकतरों थाएं, पकासितारी नियुक्तान देविटान, पकिस्टान वन आफड रादी में था तकता बॉपला मुग्या कुछ रहा है, तो थे एर अमरिका ने कुछ गता होना है, तो कि allen खाने पीज़ बिवम से देविए ब कि पकिस्टान वसी है इस्व चुकर यहां पूटे हो पिर तुछि कुछ तुछ थी अमरका डी कारदी हो यहां पकिस्टानी मैं इसोंवाइब आपका इंडिया नगेज़ था इस वे यह नहां चुकर आ पर उमनेंगेंगें प्रडर भी मेरा काफी इंटर्स होया बेया और I was just talking to the senator also I don't see that part that America has played any part in this this is their internal politics and to see if the Pakistan has been in dot independent 1947 till date no prime minister have done complete decision so this is their own problem this is their internal problem and always the army is very possessive possessive and very um the balance between military and legislative oh shift hundar and there certainly um a point to see we mention kita see gavari for mention and like kadhi vhi Pakistan di puri history dewe che koi vhi prime minister aap di puri panch saal di term ni complete karke gya although to um Imran Khan's credit I don't know gar tu si no credit kai sakdeo positive to or te la sakdeo ya nahi but to his credit um kisi vhi prime minister nuh kadhi office to no confidence vote rahi vhi nahi kadhiya gaya so he would be the first um agar ee cheez agge istana waaddi hai tu si maraja india da mention kita si I would love to take the conversation os direction dewech because this is a very key moment for India in fact in fact os poori region de um jado vi kisi nuclear armed country dewech is tarah di crisis hun diya political turmoil hun da hai um you know unha de jo neighboring mulk aale dawale uh regional areas go on high alert right so india de utte india de naal jo relationship hai ki pakistan di um you know bittersweet uh oh kis tarah toh anu lagda hai impact hoegi joh an wale dina dewech a developments hoon jari hai unha anu laike man ik wale give it kiasi india da pakistan dewech main kai wari country in kai country hain dekha hai armenia and azerbaijaan onuhi fight chalri yonadi you know they are having a war in between them unha dech public to public animity but when you look at pakistan and india we are all same saadi koi personal loga di koi animati nini even when partition happened ton padak crore to ya da log marge si so you ato margei utho margei but that people forgot and people wanted to have a peace and they wanted to really do this even jad may pakistani logana gal karna oh they also need looking for the peace and when imran khan came on board we were very much happy imran khan is not a huge politician he was a cricketer and he really wanted to he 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 mean good to have good relation with india apart from kashmir issues he wanted to have a good relation but uh ashtag hai ki kuchh othe political politics in a very systematic way he has done and he see 2018 to 2022 tak i mean if he he would have his sheroot politician he would have left two years back i think this is a good for the for the pakistan uh country it is very good that he has done four years gee it's definitely um just a step in the right direction um so on wale you know elections are hon jare hai the last i read that um as early as october special elections new pakistan um to replaced replace prime minister imran khan um um interim uh uh frame de wich koi um you know um transitionary uh government uh transitionary figure new install kita jaoga but come october kaysana da figure tonu lagda hai aggeya ho ga you know pakistan jis thera tu si wii kaya um a trend hor mulka de wich we note karan wala hai that pakistan de wich wii ek non-political figure ne a ke power leti um india de wich wii you know uh uh cricketers khas karke ya celebrities kafi wada trend raya united states hunne is a trend new uh uh witness karke hatai with president donald trump joki system to bar sige um a popular uh camp uh campaign hunna nene run ki ti o dhe o teo jit jit ke aggeya hai so how do you think pakistan aggewa duga do you think ki koi traditional political figure aggeya ho ga aan wale sammede wich or do you think a jo trend hai ga ke politics to bar lay kuch popular uh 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 loki aggeya ange jit zak meera meera tajarba hai ki ee te no confidence motion hoyega jada saturnal hoja na oh dhe ch imran khan they will throw him out oh dhe baad tarikan saf jedi imran khan dhi party hoyega ki ki chhe mahi na time honda hai supreme court de baad wo dh chhe mahi na baad election hoon 間 and mestalus ho nghe ha Wenty terrain prime minister front lakhanke koi they don't want the army to come but they want some interim prime minister will be there orna or dhiji party rahe dao dhe jis party di murder hoeye ki AND EiSlagiri mara na, Kwaa dao fake p वह भीडनीनक वλवाइड शच्रेमिट आज़ा, выпускओण एक डाई चोटे निटम्त की मेंने बाचिक सेया हुआ है। ज़ arकोई कनोच मेरेंइगा जया कि मुदैसीन बाउब्स, हम इन भूला साथ की मुद्ध मेरेंगा, मेरेंगां लाना ही। सो एनलाइस करके लोग देखनगे and then people will of course vote मनु लगदा है कि it is very delicate issue कि इम्रान खान वापिस हाई very delicate and very tough कास करके जिस तना उनादे काफी allies उनादे खलाफ तर्न हो गे है it will be tough to win them back and once again military the support दीव ही लोड पहनी है किसी भी incoming prime minister गुचरन सिंग जी thank you again it's so interesting to see bookends दी तरह साड़नाल इस issue ते जुड़े हो thanks for reminding us कि जदो उक्रेन दे विच पहले दिन ओ जंग शुरू हुई सी ओस ताइम तौनू लाके ओस ताइम भी जिकर किता सी briefly discuss किता सी किस तरह अम्रान खान Russia पहुंचे होई सी and look किने हफ़तें बाद किस तरह इस situation deteriorate हो चुकी है सारे angles तो but we appreciate your time and तौर्डी analysis तौर्डी experience जो तुसी साड़नाल शेर किता गुचरन सिंग जी have a good rest of your night जरूर वापिस आके साड़नाल जरो good to have you back in the states वाटन सानू देओ इजाज़त सच्रियकाल इते ही छोड़ी जी एक और ब्रेक लिए असी रुक रहे हैं बट एक वरी फिर viewers जो hold करके बैठे हैं तोड़ी कॉल्स भी चुकांगे एक छोटे जी ब्रेक तो उस पार ब्रेक तो बाद एक बड़ी फिर साड़नों सवागत कर दे हैं लाइव प्रोग्राम तुसी वेख रहे हैं अज असी पाकिस्तान दी पुलिटिकल फूचर देवारे गाल का रहे हैं इस तरह एदा इम्पेक्ट वक वक नेबर्स ते ग्लोबल पावर्स दे उत्ते हो सक्दा है जदो पाकिस्तान दे करन प्राइम मिनिस्टर इमरान खान नूँ एक नो कॉंफिदेंस वोट राही कर देया जानदा है एक पासे एक positive भी हैगी, एक negative भी हैगी हले तक कधी भी किसी भी प्राइम मिनिस्टर ने पाकिस्तान दी पूरी history दे विच आप दी पूरी टर्म नी सर्व किती बट प्रीविजली उना नू होर असी कह सक्देयां tumultuous, ते dangerous circumstances रही कर देया जानदा सी इस वेरी इंट्रेस्टिंग टाइम इस मुल्क दी हिस्ट्री लिए डेफिनिटली एक बहुत इंपॉर्टेंट मोड है गा एदियो ते असी थोड़ी चर्चा किती तोड़े वी चार सुने कुछ और कॉलर्स भी सटना जुड़े हुए सद्शिकाल तुसी ओने रो हानी हानी स सद्शिकाल ड्र साब ओई आप्लेजर अप्लेजर अगर सब्सक्राइब तुसी इस मुद्धे टाकी कहना चाहोगे अगर्ण बहुत सारे अंगर्लां बहुत अच्छी तरह क्लियर कर दिती हैं और को मेरे मान चेश्टी जाओ तो हटके आई हैं जी लेको दोने कंट्री आल इंडिया पार्टिशन तो बात बहुत अक्के निगल गया एकनामी कली वी और फॉरण पालसी इंडिया दी पाकस्तान दे कंपारिजंट बहुत अच्छी रही इंडिया ने कोई फ्रेंड लूज नहीं कीता अगर रशिया ना पहला रहे मुड़के अमेरिका थोड़ा आफ जड़ा होते सुप्रीम कोट ने आजी डिसीजन दिता है वो तो है लगदा है विजड़ा पाकस्तान दा सुप्रीम कोट है अट लीस एट्स वेल और लाइव सानु क्या जांदा बड़ी टर्रिस्ट कंट्री है यह हो है क्योंकि इंडिया ची कई वरी सुप्रीम कोट जड़ा है इनने क्लीर फैसले अपनी मौके दी हकूमत ते नहीं करता था सुपर्यम कोट छिए और लुट कोट अब है अगर लिए पर लुट के जड़क स्वेशत दे वकर रूरर ग resि agora कि का घृए ट्यूडर नो फूरी प्रकस्टान देखर नो डूर। भीडे मौक ऺैस और मेरेश मौत वर्ट थोंडर्स नो डेम क्राश्यर्ट रो है सुछ मैरी परी ही करना थेंक यू सो मुच डॉक्टर बाज्वा वास अगान ओवीजर अमेशा तोड़े विचार बहुत ही सूलजे हुए हुन्दे यह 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 इस चीज नू असी एक वद्या एंड पॉइंट राक सक्दें अट लीस्ट अज दे प्रोग्राम देले इस खबर मुद्र नू लाके के आनवाले समेदे विच पामियो पाकिस्तान ही हुए जेदे वारे साड़े सारे यहां दे कोल अपने विचार हैगे अपने उपिनियन जहान पाकिस्तान वारे तुसी जो भी सोचते हो बट फॉर दे सेक अव प्रोग्रेस अगे वदन नहीं एचीज ब जो अग्रेसिव दे फॉर्वर्ड थिंकिंग सरकार होवे ओ आप दे नेबर्स खास करके इंडिया दे नाल चंगे संबंध होर वदान जिस तरह इमरान खान दी एक लेगसी करतार पूर कॉरिडर नू लाके बहुत वड़ी लेगसी ओ छड़ के जा रहे है एस लेगसी नू फाइनली पिछे राख के लीडर्शिप दा रोल निभाया जाए गवर्मेंट ते सरकार आप दी राजनीती रखे एही साधी उमीद है बट अफोर्स एडवलपिंग स्टोरी है साटड़े या संडे नू ए नो कॉन्फिदेंस वोट असी एक्सप्ट का रहे हैं सो किस तरह प्ले आउट हुन दिये ओधी भी खवर तोर ना लगले हफते शेयर करांगे आज दे प्रोग्राम नू लाएके साधले या साधे गैस ले कोई क्वेस्टन्स कॉमेंट्स कंसर्ण्स जी जुरूसा नू लिख सकते उन्फोर अजस्ट्राइस्टिंग डॉट कॉम आश्मिता अजस्ट्राइस्टिंग डॉट कॉम हुनमनु देव इजासत सत्स्रियकाल